आज मैं बनाने जा रही हूँ सफ़ेद dhokla फ्रेंड्स, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है हमारी सेहत के लिए और बहुत ही स्पंजी dhokla बनकर आपका तैयार होगा। बस दो तीन बातें आपको ध्यान रखनी है और आपका dhokla एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होगा। वो दो तीन बातें कौन सी हैं वो आगे आपको मैं वीडियो में बताऊँगी। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं वीडियो को। तो एक बाउल में मैंने एक कप दही ले लिया था, इसको अच्छे से मैंने फेंट लिया है। तो ये दही एक दिन पुराना है तो इसके लिए दही थोड़ा सा खट्टा लीजिएगा तो dhokla आपका अच्छा बनेगा। तो सबसे पहली बात यह है कि दही थोड़ा सा खट्टा ले लीजिएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं, चार पाँच दिन पुराना। और एक कप मैंने इसमें सूजी डाल दिया, आप देख सकते हैं। तो जिस कप से दही लिया था उसी कप से मेजरमेंट करके मैंने सूजी डाल दी है। अब थोड़ा सा नमक डाल दिया है। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो बस नमक डालकर हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। तो बस हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसे छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए, जिससे सूजी इसमें अच्छे से फूल जाएगी, सूजी अपना काम करेगी। अब इधर गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में मैंने एक से डेढ़ गिलास पानी रख दिया है, उसके ऊपर एक स्टैंड रख लिया है। तो dhokla बनाने के लिए जो भी आप बर्तन लें थोड़ा सा डीप लें। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई थोड़ी सी डीप वाली ही ली है और इसमें मैंने पानी रख दिया है। अब इसमें उबाल आ रहा है उधर, तब तक हम इधर ढोकले की तैयारी कर लेते हैं। तो सूजी हमारी फूल कर तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो जब सूजी फूलेगी तो जो ढोकले का बैटर है आपका गाढ़ा हो जाएगा। अब इसमें हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे। ये सरसों का ऑयल नहीं होना चाहिए और कोई फ्लेवर वाला नहीं, कोई सा ऑयल आप डाल सकते हैं, जो भी ऑयल है, लेकिन कोई फ्लेवर वाला ऑयल मत डालिएगा इसमें। इसे डालना बहुत ज़रूरी है, इससे स्पंज है ढोकले में बहुत अच्छा आएगा। अब थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे क्योंकि भाई सूजी फूली थी तो बैटर हमारा गाढ़ा हो चुका है। अब इसका बैटर बिल्कुल जैसे इडली का बैटर होता है ना फ्रेंड्स, बिल्कुल वैसा ही बैटर हमें इसके लिए बनाना है। तो बस इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स ऑयल डालने के बाद। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है। और इसे रेस्ट पर रखना भी बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। आप ढोकले का बैटर 10 से 15 मिनट रेस्ट पर ज़रूर रखिएगा, जिससे सूजी अच्छे से फूल जाती है। अब इसमें हमने इनो डाल दिया है, आप देख सकते हैं। इनो अगर आपके पास नहीं है तो बेकिंग सोडा डाल सकते हैं, लेकिन बेकिंग सोडा से रिजल्ट उतना अच्छा नहीं आता है। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि इनो ही डालें। और इनो डालने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे इनो एक्टिवेट हो जाएगा और अपना काम करेगा। और फिर अच्छे से कर लेंगे मिक्स। एक ही डायरेक्शन में हमें चलाना है दो से तीन बारी, बस बहुत ज़्यादा देर नहीं चलाना है इनो के बाद में। तो ये देखिए हमारा बैटर बनकर तैयार है। अब एक बर्तन लेंगे, इसे मैंने ऑयल से पहले ही ग्रीस कर लिया है बर्तन को चारों तरफ से मैंने। तो जो भी बर्तन आप लें ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा। इसकी जगह आप स्टील का टिफ़िन भी ले सकते हैं, आपके पास कोई भी बर्तन है, लेकिन थोड़ा सा गहरा लेंगे तो dhokla थोड़ा स्पंज है उसमें अच्छा सा बनेगा। तो अब पूरा बैटर हम इसमें डाल देंगे।
तो बस बैटर हमने पूरा डाल दिया है। अब इसे हम कर लेंगे दो से तीन बार टैप। तो ये देखिए दो से तीन बार हमने टैप कर लिया है अच्छे से। अब इसे हम रख देंगे कढ़ाई में। तो देखिए कढ़ाई में पानी है, उसमें पहले बॉयल अच्छे से आ जाना चाहिए। और देखिए पूरा अच्छे से डीप कढ़ाई थी तो उसमें अच्छे से बर्तन आ चुका है। इसीलिए मैं कह रही हूँ आप इसके लिए कोई डीप बर्तन लीजिएगा जिससे जो स्पंज है उसमें अच्छे से आ पाए ढोकले में। तो अब हम इसे 20 मिनट बाद चेक कर रहे हैं। करीबन 20 मिनट बाद आप खोल के देखिएगा तो ये इसमें कोई भी टूथपिक या कुछ भी डालकर देखिएगा तो एकदम क्लीन निकल रही है। इस मतलब हमारा dhokla बनकर तैयार है। आप बीच बीच में चेक करने की गलती मत कीजिएगा। कुछ लोग बीच बीच में चेक करते हैं ना, उससे ढोकले में स्पंज बनता नहीं है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। अब इसे ठंडा हो जाने दीजिए। बहुत सारे लोगों को इतनी जल्दबाजी रहती है ना dhokla वगैरह निकालने की, गर्म में ही डिमोल्ड करना चाहते हैं तो वो एकदम चिपक जाता है। एक तो आपको बीच में चेक नहीं करना है कि हर पाँच मिनट बाद आप उसे चेक कर रहे हैं तो स्पंज उसमें नहीं बनेगा अच्छे से, फूलेगा नहीं dhokla आपका। तो देखिए ठंडा हो जाने के बाद आप अपने आप करेंगे ना, अपने आप निकल जाएगा। ये देखिए बिल्कुल अपने आप निकला है, मैंने कोई भी वीडियो इसमें बीच में कट नहीं किया है। और ये बहुत ही स्पंजी dhokla बनकर हमारा तैयार हुआ है। थोड़ा सा ऊपर मैं आपको उठाकर दिखाती हूँ, ये देखिए बहुत ही अच्छा dhokla बनकर तैयार हुआ है। तो अब इसके लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। तो गैस पर तड़का पैन रख दिया है मैंने और इसमें दो चम्मच तेल डाल दिया है। तेल अच्छे से हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें एक चम्मच राई डाल देंगे। तो राई आपकी जलनी नहीं चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि ज़्यादा गर्म है तेल, मैंने थोड़ा सा ऊपर कर लिया है, गैस से हटा लिया है, इससे राई जले नहीं है। और इसमें करी पत्ता डाल दिया है तुरंत ही मैंने। और करी पत्ता डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे मिर्ची। इस बात का ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा तेल ना तो ये राई और मिर्ची आपकी जल सकती है, तो फिर टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो अगर आपको ज़्यादा गर्म लग रहा है तो गैस से आप हटा लीजिए। अब तड़का हमारा बनकर तैयार है। अब हम इसे फैला देंगे इसके ऊपर बस इस तरीके से। आप चाहें तो इसके पीसेस करके फ्राई भी कर सकते हैं या फिर ऊपर से तड़का लगा सकते हैं, जैसा भी आपको पसंद है। मैं बहुत ज़्यादा इसको तेल में फ्राई नहीं करना चाहती हूँ। अब ऊपर से डाल दिया मैंने थोड़ी सी लाल मिर्ची, जो खाने में भी थोड़ा सा टेस्ट आ जाएगा और देखने में भी बहुत अच्छी लगेगी, मतलब लुकिंग वाइज हमारा dhokla बहुत अच्छा लगेगा। तो अब इसके कर लेते हैं हम पीसेस ढोकले के, और थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे जिससे खाने में और ही ज़्यादा टेस्टी ये लगेगा। तो चलते हैं अब इसके हम पीस कर लेते हैं। तो जैसे भी आप पीस करना चाहते हैं वैसे इसके पीसेस करके सर्व करिएगा। तो ये देखिएगा मैं कट कर कर आपको दिखा रही हूँ, आप कट करने से ही समझ जाएंगे कितना ज़्यादा स्पंजी हमारा dhokla बना है। ये देखिए कितना नरम dhokla है, एकदम नाइफ एकदम से ऊपर से जब मैं चला रही हूँ तो बहुत ही आसानी से नीचे जा रहा है।
तो जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं ढोकले के लिए, वो आप फॉलो कीजिएगा और आपका dhokla बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है फ्रेंड्स, बिल्कुल नुकसान नहीं करती है और सभी को पसंद आती है। आप इसे चटनी के साथ भी खा सकते हैं और वैसे मेरे यहाँ तो बनते बनते ही ऐसे ही फिनिश हो जाता है, चटनी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। तो ये देखिए dhokla बनकर तैयार है। अब हम कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। तो आप इसे चटनी के साथ एंजॉय कीजिए, ऐसे ही एंजॉय कीजिए, जैसे आपका मन है वैसे एंजॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आई होप आप सबको पसंद आई होगी। अगर आपको dhokla बनाने में कोई भी दिक्कत परेशानी आती है तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे जो भी न्यू वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो thank you for watching friends, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।